प्रिय विद्यार्थियों, मैं यहाँ इस वीडियो में लेकर के आया हूँ 4 मार्च 2024 यानी आज के दिन कक्षा 12 की अंग्रेजी विषय के प्रश्न पत्र के सभी उत्तर। इस वीडियो में हम प्रश्न पत्र के उत्तर जो आपने लिखे होंगे उनको जांचेंगे, उनको देखेंगे ताकि आपको अपने अंकों का अंदाज़ा यहाँ पर मिल सके, अनुमान यहाँ पर आपको मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर हमारे यहाँ पैसेज था जो कि 9 मार्क्स के लिए था। इस पैसेज में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो हम यहाँ देखने वाले हैं। तो पहला जो क्वेश्चन पूछा गया इन्होंने, what different convenience do we get from trees, हमें क्या सुविधाएं मिलती हैं पेड़ों से। तो देखिए डायरेक्टली इसमें आंसर नहीं दिया गया था। तो इसके अंदर एक तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि पेड़ हमें सप्लाई करते हैं ऑक्सीजन से, तो पहला बेनिफिट तो ये यहाँ पर था। और दूसरा जो बेनिफिट है वो यहाँ पर हमारे यहाँ लिखा हुआ है कि ग्रीन, अ, प्लांट्स की जो है पेड़ वो एनिमल्स के लिए फूड के रूप में हम इस्तेमाल में लेते हैं, तो serve as food for animals. तो इस आंसर को सही माना जाएगा और हो सकता है इसे भी शामिल कर लें वो। सेकंड है what is essential to life, तो लाइफ के लिए क्या एसेंशियल है, तो हमारा आंसर था इसके अंदर ऑक्सीजन जो है हमारे लाइफ के लिए एसेंशियल है। आंसर रहेगा इसके अंदर ऑक्सीजन। ये यहाँ से ये जो आंसर रहेगा ऑक्सीजन जो है हमारे लिए एसेंशियल है। इसके बाद में अगला था what makes carbon dioxide increase in air. Carbon dioxide कैसे बढ़ती है, तो पैसेज में दिया है कि एनिमल्स जब ब्रीथ लेते हैं और चीज़ें जब जलती हैं तो, अ, एटमॉस्फेयर में जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। तो आपने यहाँ से लिखा होगा when animals breathe and thing burns, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बनती है। How is carbon dioxide and oxygen made by leaves, कि कार्बन डाइऑक्साइड का है और ऑक्सीजन जो है वो पत्तियों के द्वारा किस यूज में, अ, काम में ली जाती है। तो green leaves of trees absorb carbon dioxide, ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करती हैं and with help of sunlight break it down into carbon and oxygen. और ये क्या बनाती हैं, कार्बन बनाती हैं और यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो सनलाइट की सहायता से ये जो ग्रीन लीफ है हमारी ये बनाती हैं। ये आंसर रहेगा।
अगला है where is all the starch of the world made. Starch कहाँ बनता है? तो ग्रीन सेल जो होती हैं प्लांट की, चाहे वो लीव्स की हों, उन सभी के अंदर जिनको लेबोरेटरीज कहा जाता है, उनके अंदर ये स्टार्च बनता है, ग्रीन सेल्स ऑफ प्लांट्स के अंदर। नेक्स्ट है what will happen if there is no oxygen. अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो क्या होगा? Animals would soon die due to lack of oxygen. यानी इंसान हो चाहे एनिमल हो, वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से सभी मर जाएँगे। सभी के सभी जीव जंतु जो है ऑक्सीजन के बिना मर जाएँगे। इसके बाद इन्होंने पूछा है the layer of air that surround us, जो हवा हमें चारों तरफ घेर के रखती है उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर। शॉर्टेज यानी कमी की स्पेलिंग थी इसमें लैक, और वेरी स्मॉल के लिए यहाँ वर्ड की यूज़ किया गया था टाइनी। तो ये नौ नंबर थे, आप वापस से इनको देख करके अपना आंसर चेक कर सकते हैं। सेकंड पैसेज जो है छः नंबर का था, यहाँ स्टोरी दी गई थी गौतम की। How did Gautam observe tapasya, किस प्रकार से तपस्या की उन्होंने। तो यहाँ शुरू शुरू में लिखा हुआ था कि rigorous austerities for several days months and years, कई महीनों सालों तक उन्होंने कड़ी तपस्या की, कड़े व्रत नियमों का पालन किया। He did not eat or drink, stood on a single foot, control his senses and meditated on chosen deity. तो इस प्रकार से उन्होंने कड़ी तपस्या की उन्होंने सर्टेन पावर के लिए। तो यहाँ से for several days years observe, ये जो आंसर है ये यहाँ पर आंसर रहेगा इसका। सेकंड है why did the crane die, crane क्यों मरा? तो गौतम बुद्ध ने feeling disturbed and annoyed by dropping on his head looked at the bird with anger. Gautam Buddha ने उस पक्षी की तरफ एंगर से देखा था, इसकी वजह से वो बर्ड मरा। अगला क्वेश्चन है why was Rishi happy at the crane's death. ऋषि जो है वो क्रेन की डेथ पे क्यों खुश हुआ? Because it indicated that he had obtained power to kill a bird by his very gaze, showcasing the success of तपस्या। वो इसलिए खुश हुआ कि उसको ये पता चल गया कि वो बर्ड जो है वो इसलिए मरा है क्योंकि उसकी तपस्या जो है वो सफल हो गई है। तो ये इसका आंसर यहाँ रह गया। अगला, what made the woman delay in giving bhiksha, कि वो लेडी जो है वो भिक्षा देने में उसने देरी क्यों की? Because she was serving her husband and feeding her children, क्योंकि वो अपने पति की और अपने बच्चों को जो है वो खाना खिला रही थी, वहाँ पर सेवा कर रही थी। तो देखिए यहाँ पर I was serving my husband and feeding my children, I की जगह हमें लिख देना है सी।
अब यहाँ पर पैसेज से वर्ड पूछा गया है कि गॉड का सिनोनिम क्या है, तो गॉड का पर्यायवाची जो है यहाँ पर लिखा हुआ है डीटी, भगवान। इसके बाद लाइफ का अपोजिट पूछा है तो डेथ, जो कि नीचे दिया गया है यहाँ पे डेथ। ये हमारा सेकंड पैसेज हो गया। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन में you are Shiksha Ashram cultural secretary of global school Ambala. The school is going to organise its annual function in the next month. Invite the names of participants for various activities through notice. आपको नोटिस लिखना था, तो नोटिस का फॉर्मेट वही है, स्कूल का नेम आ जाता, नोटिस आती, डेट आती और नोटिस का जो है विषय जो है वो आ जाता। All students are informed that our school is going to organize its annual function on इतनी डेट, और ऑल इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स से जो है या पार्टिसिपेंट्स से जो है हम वेरियस एक्टिविटीज़ के जो है नाम इनवाइट करते हैं, इतनी तारीख तक आपको देने हैं, ये ये एक्टिविटीज़ होंगी, तो ये नोटिस आपको लिखना था। Write a thanking message to your friend. आपके फ्रेंड अनिल या Anita whose invitation for a party is accepted by you, sign yourself as Sunil. आपका नाम सुनील है या सुनीता है और आपका दोस्त है अनिल या अनीता, उन्होंने आपको जो है एक पार्टी के लिए इनविटेशन भेजा था, तो आपको उस पार्टी का इनविटेशन जो है वो एक्सेप्ट करने का एक एक्सेप्ट का एक आ, उनको इसका इनविटेशन का आपको रिप्लाई देना था आपको। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल, यहाँ पर जो इनफॉर्मल हम यूज करेंगे उसका यही तरीका है कि आपको एक लेटर की तरह लिखना है कि dear Sunil, we are very happy to receive your kind invitation for party on इतना डेट इतने समय पर, और we are looking forward to see you soon या मीट you soon. तो ये इसका इन, uh, हो जाएगा आपका इनविटेशन का reply. Your school organised a science fair, आपकी स्कूल ने साइंस फेयर का ऑर्गेनाइज किया नो बैक डे के डे पर। Prepare a report for local newspaper using given hints and your experience. भाई आपको जो है आपके स्कूल में ये नो बैक डे से यहाँ पर बस इतना है कि नो बैक डे के दिन आयोजित, यानी सैटरडे को आयोजित किया गया था। बात है कि आपकी स्कूल में साइंस फेयर आयोजित किया गया है, तो आपको ये बताना है कि इतनी डेट को आवर स्कूल जो ऑर्गेनाइज्ड साइंस फेयर और इसके अंदर इतने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, इन्होंने ये मॉडल वहाँ पर प्रेजेंट किया, वहाँ पर चीफ गेस्ट कौन थे, विनर क्या थे, क्या क्या कंपटीशन वहाँ पर थे वगैरह, आपने क्या सीखा क्या देखा।
प्लानिंग कैसे करी आप लोगों ने साइंस फेयर की अपने स्कूल में, स्टॉल कैसे लगाई, अलग-अलग स्टॉल्स लगाई जहाँ पर बच्चे अपने डेमोन्स्ट्रेट करेंगे सारी चीज़ें, मॉडल को डिस्प्ले किया गया, इंस्पेक्शन जो है वो कमेटी ने इंस्पेक्शन किया और अवार्ड जो है वो दिए गए। तो एक प्रकार से पैराग्राफ लिखना था आपको साइंस फेयर के लिए, कैसे साइंस फेयर सेलिब्रेट किया गया। अगला है our state has recently witnessed the legislative election. हमारे स्टेट में लेजिस्लेटिव इलेक्शन हुए हैं।
मेरा जो फेवरेट कलर नहीं।
Based on your experience and using clues given, write a paragraph on the scene of polling station. आपको पोलिंग स्टेशन के सीन को बताना है कि पोलिंग स्टेशन के सीन के ऊपर जब आप स्कूल इलेक्शन वगैरह होते हैं, किसी स्कूल, किसी स्कूल या फिर अदर इंस्टीट्यूशन के अंदर जो है वोटिंग होती है, उसे पोलिंग स्टेशन बनाया जाता है, तो वहाँ पर जो है वो किस प्रकार का सीन होता है, लोग होते हैं, किस प्रकार का अरेंजमेंट वहाँ पर होता है। तो ये सारी चीज़ें, वेरियस पोस्टर्स वहाँ पर अवेयरनेस लोगों को जागरूक करने के लिए लगाए गए थे, इंफॉर्मेशन देते हैं, लोगों की कतारें वहाँ पर थी, पोलिंग ऑफिसर्स जो होते हैं पीआरओ वगैरह वहाँ पर थे, पोलिंग ऑफिसर्स का, का काम वहाँ पर रहा होगा, और ईवीएम मशीन जो होती है, आप जो है वोट कहाँ से इश्यू होता है, फिर हम जा कर के वोट देते हैं, हमें रिजल्ट दिखाई देता है वगैरह वगैरह। ये सारी चीज़ें पोलिंग स्टेशन का सीन यहाँ पर बताना था। डियर स्टूडेंट, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये रहा कि हमने अपने पहले वाले वीडियो में आपसे कहा था कि आपको एक एडिटर, एडिटर को जो है वो लेटर लिखना आना चाहिए, और सबसे ज़रूरी हमने वहाँ पर अपने वीडियो में बताया था कि जॉब के लिए एक टीचर और एक क्लर्क के लिए आपको एक लेटर याद कर लेना है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ही आया हुआ है। और यहाँ पर एडिटर को लिखना था drawing attention of the authorities on the poor drainage system and ill maintenance, यानी आपके मोहल्ले के अंदर जो है ड्रेनेज नालियों की समस्या है वो ज़्यादा वहाँ पर बिगड़ी हुई है, उनका रखरखाव नहीं होता है, शैलो ड्रेन्स जो हैं स्मॉल साइज है उनकी, चौक डोर रखी है कचरे से पानी बाहर बह रहा रहता है, खतरा वहाँ पर है, स्वास्थ्य का खतरा है। तो अपन को लेटर किसको लिखना था, the editor, the Hindustan Times, Dainik Bhaskar, Rajasthan Patrika, जिसको भी आप लिखना चाहते हैं। और फिर आपको मैसेज में लिखना था कि through the column of your prestige newspaper I would like to draw attention of the authorities towards the poor drainage system and ill maintenance in our locality या in our town, in our village. और फिर आप कह सकते हैं There are shallow drains, they are of small size, the drains are choked with garbage, the water is overflowing, there is hazard for health. ये सब चीज़ें आपको लिख करके और लेटर को ख़त्म कर सकते थे। लेकिन उससे अच्छा रहता है कि आपने ये किया हो जॉब का, जो हमने आपको पहले ही बताया था। इसके बाद यहाँ पर हमसे ग्रामर जो है वो पूछी गई है। Join the following sentence using words given the brackets. Kishore built a new house, he used marble tiles in it. Where यानी जहां, किशोर ने एक नया घर बनाया जहां उसने मार्बल टाइल का इस्तेमाल किया। तो कैसे होगा? Kishore built a new house, फिर वेयर का यूज किया, he used marble tiles in it. अगला है Manisha taught English, she was a good teacher. तो Manisha who taught English was a good teacher. Manisha जो अंग्रेजी पढ़ाती थी एक अच्छी अध्यापिका थी। अगला है Lencho wrote a letter to God. आपको क्या करना है? सेंटेंस को कंबाइन करना है। He wanted God to help him, infinitive का यूज हमें करना है। तो Lencho wrote a letter to God expressing his desire to help him. तो उसको हेल्प लेनी थी, ये हमारा सेंटेंस रहेगा। इसके बाद में उषा वर्कड वेरी हार्ड। ये जो सेंटेंस है ये कई प्रकार से यहाँ पर बनाया जा सकता है, जैसा आपने बनाया होगा उस हिसाब से आपको देखना होगा। Usha worked very hard, she stood first in class. Compound sentence यहाँ पर बनाना है। Usha worked very hard and she stood first in class. ये हमारा कंपाउंड सेंटेंस हो गया यहाँ पर। Question number 8, appropriate phrasal verb जो है हमें यहाँ पर भरनी है। The genie, genie all his master's order without question. जिनी ने अपने मालिक का बिना किसी आ, प्रश्न के आ, जो है उनका पालन किया, तो कैरिड आउट आएगा। द वांटेड क्रिमिनल मैनेज्ड, जो कि कुख्यात अपराधी था, वांटेड क्रिमिनल था, वो पुलिस से क्या हो गया, वो भाग गया, गेट अवे यानी भाग गया। इसके बाद हमारा है fill in the blanks by choosing the correct conjunction given brackets. Arpit और Anjana jointly scored the top marks, दोनों ने, तो यहाँ पर और का यूज किया गया है, एंड का इस्तेमाल यहाँ किया जाएगा। The recorder asked me, I was comfortable, क्या मैं कंफर्टेबल था? आपने डायरेक्ट इनडायरेक्ट में हमेशा देखा होगा कि जब भी हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस शुरू होता है तो जोड़ने के लिए हम इफ़ का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर इफ़ रहेगा। ये ग्रामर के हमारे क्वेश्चंस थे। उसके बाद में ये हमारे यहाँ पर पैसेज फिर से पूछा गया है। ये हमारा पैसेज जो है डीप वाटर लेसन से हमें पूछा गया है, मिस्टर डगलस के वाले लेसन से। सिक्स नंबर का चैप्टर जो है वो डगलस से है। तो but it held me firmly, it refers to, इस पैसेज में इसने मुझे बहुत ज़्यादा मजबूती से जकड़े हुए था। तो इट का मतलब किससे था? स्ट्रांगली से था, हार्डली से था, इंस्ट्रक्टर से था, टेरर से था। तो सही आंसर है हमारा डर। <coughs> माफ कीजिए, डर ने जकड़े हुए था। Narrator began to practice four days a week. Narrator ने जो है वो एक सप्ताह में कितने दिन प्रैक्टिस किया? तो फाइव डेज। वो फाइव डेज जो है एक सप्ताह के अंदर प्रैक्टिस किया करता था। तीसरा, the other hand of the rope tied to the swimmer's belt was held by, जो रस्सी स्विमर के बांधी थी, डगलस के बांध के रखते थे, उसका दूसरा छोर कौन पकड़ के रखता था? तो इंस्ट्रक्टर उस चीज रस्सी को पकड़ के रखते थे। How long did the narrator take to shed his fear? Narrator को अपना डर भगाने में कितने टाइम का समय लगा? तो उन्हें थ्री मंथ्स का समय लगा स्विमिंग सीखने में। The word end in the passage means, ये जो है एंड का क्या मतलब है यहाँ पर? तो फाइनल पार्ट ऑफ समथिंग, किसी चीज का एक अंत हो जाना। और सिक्स्थ जो है हमारा यहाँ question, the opposite word in the meaning exhale, श्वास निकालने का अपोजिट जो होता है वो इनहेल होता है। ये रहे हमारे न्यू टाइप। ग्यारहवा क्वेश्चन है, what things did little Franz notice in the school after an order from Berlin? कि स्कूल में क्या देखा, ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड में आया था और हमने हमारे वीडियो में बताया था कि वहां पर स्कूल के अंदर एक चुप्पी थी, एक शांति थी, स्कूल बिल्कुल शांत था, संडे मॉर्निंग की तरह शांत था। अगला है, what made the peddler think the world of a rat trap. Peddler जो है इस दुनिया को रेट ट्रैप जो है उसने कब माना, किस तरीके से माना? तो अगर उसके खुद के विषय में देखें तो वह जंगल में जब फंस जाता है और जंगल से जो वो है बाहर नहीं निकल पाता है तो वो कहता है कि ये दुनिया जो है पूरी की पूरी एक रेट ट्रैप है। दूसरी तरफ जब वो देखता है कि हर लोग किसी न किसी लालच में पीछे पड़े हुए हैं, दुनिया की सारी की सारी चीज़ें, ऐशो आराम, सुख सुविधाएं जो हैं ये ललचाती रहती हैं और इंसान उनके पीछे दौड़ता रहता है और इस प्रकार से वह एक चूहेदानी के अंदर जो है वो बंद हो जाता है। लॉस्ट स्प्रिंग लेसन से लिया गया है निश्चय के।
कि who is Savita, what does she do. Savita कौन है और वो क्या करती है? तो फिरोजाबाद में है सविता, एक बैंगल मेकर है और वो बैंगल्स बनाती है, एक युवा लड़की जो है। Why did Sophie like her brother Geoff more than other member of her family? Sophie जो है अपने परिवार के मेंबर में से अपने भाई जियोफ को क्यों पसंद करती है? क्योंकि वो बाहर जाता है, बाहरी दुनिया में रहता है, अलग-अलग लोगों से जा कर के मिलता है, तो उसे वह पसंद है क्योंकि वो बाहर जा कर के अलग दुनिया में रहता है। अगला जो प्रश्न है हमारे यहाँ पर वो है क्वेश्चन नंबर तेरह, explain any one of the following stanza with reference to the context. तो यहाँ पर पूछा गया ये है और जो है दो ये आपने किए होंगे। It would be an exotic moments, keeping quiet जो हमारी पोइम है ये उससे लिया गया है। These lines have been taken from our book from poem keeping quiet, और ये आंट जेनिफर से लिया गया है। ये एक्सप्लेनेशन आपको लिखनी थी, अगर आपने समरी लिखी होगी तो भी काम चल जाएगा। Question number fourteen, answer the following questions in about sixty words. Write the central idea of the poem My Mother at sixty six. My Mother at sixty six जो पोएम है उसका सेंट्रल आइडिया हमें लिखना है कि यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो एज है वो ट्रांजिट रहती है, वो आगे बढ़ती रहती है। कवित्री जिस प्रकार से पेड़ों की तुलना जो है वो अपनी बूढ़ी माँ के आ, आ, बूढ़े होते हुए शरीर से जो करती है वो दिखाती है कि एज और लाइफ जो है वो ट्रांजिट करती रहती है, बदलती रहती है। What does Frost want to convey through the poem A Roadside Stand? Road side stand कविता में फ्रॉस्ट जो है वो क्या कहना चाहते हैं कि हमें जो है वो लोकल पीपल की मदद करनी चाहिए, जो नीडी लोग हैं उनकी हेल्प करनी चाहिए। अगला है why do the trees appear sprinting. Sprint का मतलब होता है दौड़ना। पेड़ दौड़ते हुए क्यों दिखाई देते हैं? तो पेड़ दौड़ते हुए इसलिए दिखाई देते हैं कि गाड़ी जो है वो तेज़ी से मूविंग, फास्ट मूविंग हो रही है, इसकी वजह से वो पीछे दौड़ते हुए दिखाई देते हैं। What is suggested by image massive weight of uncle's wedding. तो इसमें ये बताया गया है कि आंट जेनिफर के ऊपर जो हैं वो सामाजिक जिम्मेदारियां या पारिवारिक जो जिम्मेदारियां हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और उनकी जो फ्रीडम है वो आज़ादी पूरी तरीके से खो गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं।
How was Maharaja killed by the hundred tiger? Maharaja को हंड्रेड टाइगर ने कैसे मारा था? आप सभी जानते हैं कि महाराजा ने सिर्फ 99 टाइगर्स ही मारे थे, हंड्रेड टाइगर जो था, तो उसके लिए क्वेश्चन आंसर ये रहेगा कि उनके सन का बर्थडे था और सन के बर्थडे के ऊपर वो जो है एक वुडन टाइगर से उसके साथ खेल रहे थे और वुडन टाइगर जो था वो अनस्किल्ड किसी अकुशल कारीगर के द्वारा बनाया गया था और उसकी एक जो स्लीवर है वो पायस्ट कर गई उनके हैंड में और इसकी वजह से उनके हैंड में इन्फेक्शन फैल गया और उस इन्फेक्शन की वजह से डॉक्टर के ऑपरेशन के बाद उनकी मौत हो गई। How does Mister Lamb try to overcome his feeling of loneliness? Mister Lamb जो है वो अपने अकेलेपन को किस प्रकार से दूर करते हैं? तो by welcoming people into his garden and keeping his gate open, he also sits in the garden and listen to bees, reads books in the sun. तो मिस्टर लैम जो हैं उन्होंने अपने गार्डन के दरवाजे सभी के लिए खोल रखे थे। वो अपने बगीचे में बैठते हैं, मधुमक्खियों की आवाज़ें सुनते हैं, किताबें पढ़ते हैं, सन में बैठते हैं। इस प्रकार से वो अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं। Why does Sam write a letter to Charlie? Sam जो है वो चार्ली को लेटर क्यों लिखता है? Sam had informed Charlie that he was living on the third level. Sam ने चार्ली को ये बताया था कि वो थर्ड लेवल पे जो है वो रह रहा है। He had also told Charlie and his wife to keep looking the third level, कि भाई आप जो हैं वो थर्ड लेवल के थ्रू जो गेट है उस गेट की जो हमेशा तलाश करते रहें और वो उसके जरिए जा चुका है। Who was Sadao, where was his house? Sadao कौन था? तो सदाओ एक जापानीज फेमस डॉक्टर थे और उनका घर जो था वो जापान के समुद्र के किनारे पर मौजूद था। अब लास्ट क्वेश्चन जो 18 नंबर है वो MCQ. I shall cut off my tuft, मैं मेरी चुटिया काट लूँगा, मेरे बाल छोटे कर लूँगा। ये वर्ड किसने कहे थे? ये वर्ड कहे थे एस्ट्रोलॉजर्स ने जब उनकी भविष्यवाणी के प्रति खिलाफ आवाज़ उठाई। टाइगर किंग लेसन से हमारा लिया गया है। One can learn more about the planet if one travels to. एक इंसान कहाँ जाकर के धरती के बारे में ज़्यादा जान सकता है? तो आर्कटिक के ऊपर जाकर के, आर्कटिक और अंटार्कटिका, इनमें से हमें ऑप्शन चूज करना है। तो आर्कटिक तो महासागर है, अंटार्कटिका महाद्वीप जो है बर्फ से ढका हुआ है, ये हमारा आंसर सही होगा सी अंटार्कटिका। यूमी, थर्ड क्वेश्चन है यूमी कौन थी? तो यूमी जो है सदाओ के घर की नौकरानी थी, तो मेड सदाओ के घर की नौकरानी। अगला मिस्टर लैम जो है वो कैसे व्यक्ति थे? तो वो लंगड़े थे, लैम थे, वो लैम्बी लैम कहते थे उनको। Question number five, everyone picked up his knife and fork for eating on the bell. कौन सी बेल के ऊपर सभी ने अपना चाकू छुरी उठा ली थी खाना खाने के लिए? तो थर्ड बेल जो है। What fun and games did the narrator watch while returning home from school?
घर वापस आते हुए कौन कौन से गेम्स वहाँ पर देखते थे, तो performing monkey, the snake charmer, the cyclist, तो ये सभी ऑल थ्री, ये सभी चीज़ें बाज़ार में उनको दिखाई देती थी। तो स्टूडेंट्स, ये हमने देख लिया 2024 का अंग्रेजी विषय का पेपर। अगर आपको आगे आने वाले सभी विषयों के महत्वपूर्ण प्रश्न और इसी प्रकार के क्वेश्चन के आंसर चाहिए, स्टडी मटेरियल चाहिए, तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए ताकि हेल्प हो सके। Thank you very much and best of luck.